Hello Friends, Welcome to my channel Friends, जैसे कि आप सब जानते हैं कि मौनसुन का मौसम आ चुका है और बारिश का मौसम है तो Friends मेरे एक विवर की बाइक में यही प्रोब्लम आ रही थी कि बारिश में उसकी बाइक स्टार्ट है ही होती थी तो उसका reason था कि spark plug के cap के अंदर पानी चला जाता था और कुछ दिनों पहले मैंने भी इसको अपनी बाइक में टेस्ट करके देखा तो उसका एक solution मुझे पहले से पता था जिसको मैं अपने पहले scooter पे try करता था तो आईए बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगर आपकी bike बारिश में spark plug के काम नहीं करने की वज़ाए से कई फच जाते हो तो आपको क्या करना है अभी आप देख सकते हैं कि bike सुकी होने के कारण असानी से start हो जाती है अभी ये भी चेक कर लिया है कि bike पहले से ही start हो रही है कि नहीं spark plug में जो rubber होती है उसमें crack आने के वाज़े से उसमें पानी जाने लगता है तो ये पानी जो है आपकी spark plug की wire के through होते हुए भी spark plug के cap के अंदर जा सकता है अगर आपको कोई crack नज़र आता है तो उसे MC ले वगरा है या silicone से उसे बंद कर देना चाहिए मेरी भाई की spark plug के cap dry है अब मैं इसे short करने के लिए पानी डालते था हूँ जैसा बारिश के पानी जाने से होता है बाई कैप में पानी डालने के बाद भी स्टार्ट हो रही है चलो spark plug के ओपर भी पानी डाल दिया जाए अब भी स्टार्ट हो रही है आईए अब spark plug के अंदर ही पानी डाल दिया जाए इसमें पानी डाल कर स्पाप लग को वापस लगा दिया गया है यह अब भी स्टार्ट हो रही है spark plug के कैप में भी पानी है spark plug के अंदर भी पानी है अब आप सोच रहे होंगे कि spark plug के अंदर पानी डालने के बाद भी बाइक स्टार्ट कैसे हो रही है तो फ्रेंस वो इसलिए हो रहा है कि मैंने यहां पर आरो का पानी यूज़ किया है जिसका TDS बहुत कम होता है TDS कम होने का मतलब है इस पानी में मिनरल्स बहुत कम है और जिस पानी में मिनरल्स कम होते हैं वो पानी में करंड भी उतना ही पास होता है तो इसलिए यह शोट नहीं हो पा रहा है तो यहां आपको क्या करना है spark plug खोलने के बाद आपको उसे सूंकर चेक करना है कि अगर आपको petrol की smell आए तो समझ जाना आपकी गाड़ी शोट होई होगी और आपने बार बार किक वगरा मानने के विज़े से उसे over कर दिया है उस case में आपको अपने spark plug को निकाल के और kick माननी है self मानना है जिससे जो उसके अंदर जो fuel ओवर हो गई है और fuel आ गया है उसके अंदर वो निकल जाए अब आपको अपनी bike में से petrol निकालना है spark plug के अंदर डालना है और उसे जटके से petrol निकालना है ऐसा करने से spark plug के अंदर का पानी बाहर आजाएगा आप उसे वापिस लगा देना है ऐसा ही spark plug की कैप के अंदर पैट्रोल डालना है और जटका मार के पानी बाहर निकाल देना है आप भी देख सकते हैं या पानी बाहर आ गया है spark plug के उपर भी पैट्रोल डाल देना है अब ये ध्यान लगना है कि बाइक ओफ जरूर हो अब उसको सूखने का इंतिजार करना है जब पैट्रोल उड़ जाए और गड़ी सूखिशो की निजर आए तो उसके बाद आपको spark plug की कैप को वापस लगा देना है तो फ्रेंस जैसा कि आपने देखा कि ऐसी कंडिशन में आपको क्या करना है अगर थोड़ा बहुत spark दिख भी रहा है तो आपको उस कंडिशन में भी एक बार ये प्रोसर्स जरूर फोलो करना चाहिए तो फ्रेंस उसके बाद आपको अपनी बाइक का थ्रोटल पूरा गुमा के सेल्फ याकिक माननी है उससे क्या होगा उससे जो आपकी गाड़ी ओवर हो गई थी spark plug ना काम करने के वज़े से जो फ्यूल आपको जला नहीं था यूज नहीं हुआ तो वो आपके और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो फ्रेंस ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद